हलो बच्चों क्या आल चल आपके कैसे आप एक छोटा सा एक्सपरियंस मैं अपना आपसे शेर कर रहा हूं यह जितने भी हुमन है इस पूरे धर्ती पे यह कभी ने कभी ओ फेस करते खा मैं आपसे आपके एक्जाम के बारें बात कर रहा हूं अकसर दिखा गया है एक्जाम के टाइम पर क्या होता है कि जब हम लोग इस्टडी करते हैं जब पढ़ाई करते हैं तो खासकर एक्जाम जितना पास हाता है हमारे दिमाग पे एक stress content होता है कुछ typical कोशना गया tricky कोशना गया जो हमें समझ मन यागा तो फिर हम क्या करेंगे इतनी मेहनद किया हमने पूरी भुक खतम कर ली बट ऐसा कुछ हो तो क्या करेंगे कहीं जो हमने पढ़ा है अगर एक्जाम में भूल गया तो फिर क्या होगा फिर तो सारी मेहनद खराब हो जा और यह thinking जो आना एक तरीके से हमारे body में डर पैदा करती है एक stress पैदा करती है मैं आपको इसके बारे में इसके दो पहलू के बारे मताना चाहता हूं यह thinking जो आपके exam के time पे आपके दिमाग में आती है यह कुछ हद तक आपके लिए ठीक है और यह human nature है दुनिया का कोई भी ऐसा इंसान नहीं है जिसका है दिमाग में stress के time पे ऐसी बात नहीं आती है एक्जाम के time पे ऐसी बात नहीं आती है यह human nature है डर होना और मैं बताओ यह डर होना आपके लिए अच्छा है आप इसको enjoy करो body में गुदगुदी होती है देखते हो हाथ मेरे काम ते कितना मज लो इसलिए लो क्योंकि अगर यह चीजें यह thinking आपके दिमाग में आ रही है यानि कि आपने मेहनत किया है या मेहनत आप कर रहे हो अपने exam के लिए यह गलत नहीं है यह बहुत अच्छी बात है जो बच्छा पढ़ाई ही नहीं किया जिसको result से मतलब ही नहीं है जिसको life से मतलब ही नहीं है उसके लिए तो ऐसी thinking का आना ना बराबर है जी उसके दिमाग में आएगा कि वह तो ऐसी ही खतम बच्छा है लेकिन आपके दिमाग में यह thinking आने के मतलब आप life को लेके बहुत serious हो और होना चाहिए यह thinking आना बहुत अच्छी बात है लेकिन इस thinking को अपने दिमाग में एक limit तक रखना ही हमारे लिए ठीक होता है limit अगर यह आपके दिमाग में limited है तो आपके efficiency को बढ़ाएगा आपसे बार बार revision कराएगा बार बार कल्कुलेटर को ठीक से चेक कराके answer कराएगा जो आपके result में अच्छा contribution करेगा यह अच्छा है limited तक एक limit तक जब को इसफिर यह limit को cross कर जाता है मतलब यह thinking आपके दिमाग में अगर बहुत ज़्यादा आने शुरू हो जाते हैं वह काम खराब हो जाता है मेरे बच्छे यह thinking जब बहुत जादा आता तो पता क्या होगा stress बनता है तर सरदर्द करना शुरू करता है और और सरदर्द करेगा कभी-कभी इतना टेंशन हो जाता है कि पता नहीं इस माइंड में क्या-क्या चूबना शुरू हो जाता है सब ने फिल किया होगा मुझे विश्वास से आपने भी कभी ने कभी फिल किया होगा यह गलत है यह एफिशिंसी आपकी बढ़ानी रहा यह रेड्यूस कर रहा है सर यह तो आप कहते हो कि ठीक है यह कहते हो खराब है मैं सर हमेशा इसमें चला जाता हूं इसको कैसे कंट्रोल करूँ सर ताकि मैं लिमिटेड ही स्ट्रेस अपने पास रखो जो हमारी एफिशिंसी को बढ़ाएगा बहुत सिंपल तरीका है मैं आपसे शेयर करता हूं आप इसको अपलाई करना लाइफ में आप बिलिब करो एक्जाम ही नहीं लाइफ की किसी भी टाइम पे कि मुसीबते घरी में जब आपके उपर मुसीबते आएंगी और आएंगी जरू सब पर तभी लाइफ कहा जाता है मुसीबत और अच्छाई हमेशा साथ चलेंगी जब मुसीबते आएंगी तो आप इसको अपलाई कीजे बहुत अच्छी तरीके से माइंड पे आपका कंट्र समेंड के माइंड के माइंड के दो टुकरे होते हैं एक आपका बड़ा मैंड यह हमेशा पॉजितिव थेंकिंग को रखता है और यह जो छोटा सा आप यहां देखरूं करेंगा यह हमेशा सोया रहेगा यही माइड आपका एक्टिवली काम करता है जो आपके बारे में मिन्द करें रह हो बदोस्तों सबस्क्रमद। लेकिन जब अप करेंगे आपके मंग्यंक करते हैं इस वा को अपकर के काम मच्छे मारें होता हैं लेकिन जब आपके उपर कोई मुसीबत आती है चीरिक डिस्तर वाह डर लगता है अगर वह उना शुरू हो गा्व एजुंम का यह क्या होता है यह अऊछन से क्षुंट करेंगा मतलब यह कोछicking करेंगा आप लोगे कोछन जवाब एक स्ट्रीम लेबल से आगे और जाता है तो इतशन होता दिखाता हूं कैसे जना देखो एक चोड़ो पढ़ाई की बात है मैं एक ऐसी बात कर रहा हूं जो मतलब हरें के जीवन में कभी निकभी हुआ होगा मेरी बात सुनो मान लो कभी आप घर में बैठे हुए हो आप आराम से टीवी देख रहे हो सब कुछ ठीक है आपके पापा का मान लो आने का टाइम 6 बजे ऑफिस है मैं एक्जामपल ले रहा हूं पापा मतलब किसी डिलेटिब की बात करो मैं क्लोज आदमी जो आपसे बहुत जुड़ा chi कि तो आफ जो घर में बैटेंगों आप सोचते हैं इसा क्या हो गया पापा जुलेट ने बोला तो और कुछ पूर बोलता कुछ हो गया तो तो यह बोलता कि क्या हो सबस्पशे कोई एकट एकषिदेंट तो नहीं हो एसा नहीं हो सकता है कहीं रुक गयए होंगे कोई दोस्त मिल उगा कोई काम पढ़ गया होगा इसलिए कहीं एक्षिलर्ट हो गया हो तो यह कहता है फिर आप बोगों तो तो यह कहता है अग्योग को थो पिर इस तो नहीं हो गया तो तो नहीं हो गया अब मेरे बच्चे जब यह ख्याल आता है तो अब आपका दिमाग जो है ना दोनों आपस में लड़ना शुरू हो चुका है यह कहता है गिनाना ऐसे नहीं हुआ यह कहता है और आप देख रहे हैं कि जैसे जाया ज़्यासरी उपकर शुरू करते हैं एक स्क्रेम आने के बाद अब का सर्थ हर गणाग तब तक जब तक aí एक अच्छी Pois आपके पास ना उस जाãy इसको हावी होने के लिए इसका मतलब कि यह हमेशान निगेटिव लेके आता और जितना ज्यादा निगेटिव हमारे दिमाग में आएगा वैसे वैसे क्या होगा कि आपका अटेंशन ग्रेट होगा यही काम एक्जाम के टाइम पे होता है हमने अच्छी पढ़ाई किये अच्छी त्यारी किये बहुत अच्छा मेनद भी किया है लेकिन जब एक्जाम प्रेश्र दिमांग पर आएगा तो यह कहेगा कहीं कोशन गलत आ गया तो मतलब जो तुमने पढ़ा उसे हटके आ गया तो आप बोल तो ऐसा नहीं हो सकता है कैसे आप अपने दिमाग को विश्वास दिलाने के लिए कि नहीं मैंने सब कुछ हिक से स्टडी किया हुआ है आप कहते हो इसको कि एक सवाल पूछो कोई भी सवाल मैं जवाब दे दूंगा यह पता क्या करेगा यह ऐसे सवाल को उस टाइम पर आपके दिमांग में रेज करेग अगर आप जानते भी हो कि उसका इंसर उस टाइम पर नहीं दे पाओगे तो यह क्या होगा मेरे बचे अब हावी होना शुरू होगा और हावी होना शुरू होते हो तो फिर क्या होगा कि ultimately यह जो आपका माइंड है एक्जाम के टाइम पर इस पर हावी हो जाता है और negative thinking कि सरह में इसको control कैसे करें सरी control कैसे होगा इसका बहूत simple तरीका मेरे बच्चे बहुत simple तरीका मैं आपको समझाता हूं real life में यह मैंने भी कभी मैं आपको बताओं जब मेरा यह का निकलो और किसी अंजान आपमी से थोड़ा सा टक्रा जाओ ऐसे नॉमली टकरागे आपका कंदा बॉड़ी कुछ भी आप क्या कर तो याँ ठीक से चला करो आप ने आप क्या करो वह पूरा पूरा पुरा पत्सर आप सकता है आप एक डंडा उठाओ और उसको माने कोशिश करो वो डंडा क्या पताने क्या-क्या उठाएगा और आपकी जान ने लेगा यह 100% sure है यह जगडा जो बहुत छोटी जगा पर शुरू हुआ था मेरे बच्चे आगे चलते चलते इतना दूर पहुँच चुका है कि दोनों में से एक आदमी मरेगा तभी यह शान्त होगा देख रहो आप यहाँ पर क्या हो रहा है हम लड़ रहे हैं यहाँ भी हमारा माइंड क्या कर रहा है आप अपस में लड़ रहा है और यह लड़ते लड़ते इस स्टेज पर हम आ चुके है जहां पर अब मतलब कि एक आदमी को मरना जरूरी है और हम आपने लाइफ की बात करें तो हमारी एफिशिंसी का डाउन होना 100% शियोर है क्योंकि लिमिट को क्रोप्स कर चुके है जहगड़ा क्रोस लिमिट के आगे जा चुका है सरुपाए है मेरे बच्चे उपाए बहुत सिंपल उपाए है मैं आपको बताता हूँ अगर वो जहगड़ा जहां पर शुरुवात हुआ था ना जब आप उससे टकराए थे और उसने एक शब्द आपको बोला था आप बोलते हैं सोरी यार कोई बात ने माफ कर दो अगर इतनी बाते हो गए रहती तो जहगड़ा उस लिमिट तक ना बढ़ता जहां पर जाके एक आदमी के मरने के नौबत आगे मेरे बच्चे आपको भी अपने इस माइंड बे वही काम करना है इसका काम है जब भी इस ट्रेस आपके उपर आएगा ये सवाल पुछना शुरू करेगा उल्टे सिधे सवाल उसको पूछने दो हम उसका जबाब ही नहीं देंगे वो कहता फेल होगे तो हो जाने दो अरे माइंड को कुल रखो ना उसके सोचने या ना सोचने से थोड़े कुछ हो जाएगा उसका काम है उन निगटेव ठिंकिंग लेकर आएगा ही आएगा लेकिन आपकी पोज़तीव जो माइंड है वो उसको कभी वो अपने उपर हावी मत होने दो थे छो गजाने दो कई भूल गया खू D सबस्बों कि शिच को कहीं कलकशन गलत हो गया तो आपकर हो जाने दू अच्छी बात है और ये जब आप ने पिधा आप उसको पता चले ङया कि ये इनसान ये माइंड अब मेरे कंट्रोल में नहीं आने वाला है believe करो पांच से दस मिनिट के अंदर इसको शान्त हो जाना पड़ेगा फिर यह कोईशन देज नहीं करेगा सर्रेज क्या तो करने दो करने दो ना उसको उसको जो करने दो अरे उसके बोलने ना बोलने से मैंने जो आज 6-8 मेने की मेहनत की है वो कम थोड़े हो जाएगी और फेल हो भी गया तो क्या हुआ अगली पर एक्जाम दूँगा स्ट्रेस नहीं आना चाहिए अपने मेहनत किया हुआ है आपने जो सोचा है वो पक्का होगा एक लिमिट तक डर रखना अची बात है लेकिन इसको हावी होने दोगे तो पंगा होगा स्ट्रेस नहीं आने दो वो जब भी निगिटिव बात करता है चलो कोई बात ही देख लेगे अब जबाब ही मत दो उसको बिलकुँ शांत रखो अपने माइंड को उसको शांत होना ही पड़ेगा और ये मैं आपको वो बात बता रहा हूँ जो हर एक एक अच्छा इंसान माइंड पे कंट्रोल करने का जो तरीका अप्लाई करता हो यही तरीका है आप कीजे, आप इंजुआई कीजे मेरी बस एक ही कोशिश है कि आप लाइफ में पोजिटिव थिंकिंग्स को अपने साथ रखते वे निगटिव थिंकिंग्स को एक लिमिट तक जितना हमें उसके रिक्वाइमेंट है रखते वे हम अपने लाइफ को आगे बढ़ाएंगे मंजिल को पाएंगे और सब कुछ अची तरीके से एंजुआई करेंगे तो आज से मेरी बच्चे कुछ भी होता है चहे लाइफ में चहें माइड से कोई गलत करता है गलत बोलता हैifer कोई बात नीं हमें जगडा नहीं करता है कोई वात नीं इंजुआए करोगे एक अच्छे इंसान बनोगे अच्छे एक्जामनर बनोगे और मस्ती के मजा लेंगे आप चलिए आज मैंने जो टोपिक दिया आप एक बार उसको प्रैक्टिस कीजिए अगर कभी ऐसा आपके दिमांग में स्ट्रेस होता है तो और आप इंजुआए करो लाइफ को जितना आप एक्स्ट्रीम लेवल पे टेंस होके सोचोगे उतना लाइफ खराब करेगा जितना उसको नॉमल छोड़गे उतना आपको मजाएगा चलो बच्छे बाइबे टाटा अल दे वेस्ट अल दे वेस्ट एक्जामस और इंटर्वी और आप लाइफ को सक् क्या हाल चल आपके कैसे आप दखो आपके प्रोफेशनल लाइफ को प्रोपर तरीके से सक्सेस के पात पर लाने के लिए हम लोगों ने आपके लिए डिफरेंट कोर्सेज के लिए डिफरेंट वाटसेप ग्रूप क्रेट की हैं सीए, सीमे, सीएस और आपके जो स्कूल के बच्चे उन सब के लिए डिफरेंट डिफरेंट वाटसेप ग्रूप हैं जहां पर एक्स्क्लूसिवली हम सिर्फ और सिर्फ आपके डिग्री से जुड़े ही बातों को डिसकेशन करेंगे जहां पर आपसे जुड़े हुए जो आपके सब्जेक्स हैं उनके डिफरेंट मोक्टेस पेपर्स चैप्टर वाईज एंड फूल कूर्स वाईज हम आपसे शेयर करेंगे साती साथ हम उसका सजिस्टेड एंसर जो होगा वो भी आपसे शेयर करेंगे ताकि आप बहुत अच्छी तरीके से अपना सेल्फ जज़ होने चाहिए हम उनके बार में भी आपसे बहुत भी स्टार में चर्चा करेंगे इंडस्ट्री में जो लोग प्लेस्ट हैं या जो प्लेस होने वाले हैं जो अच्छे जगव पर अपर रैंक लेकरा हैं हम उनसे डिसकेशन करके उनके एक्स्प्रियंस को भी आपके साथ शे तो अपने प्रोफेशन को आप वजन दीजे, आप उसके तरफ में बहुत अच्छी तरीके से आगे बढ़ें, लाइफ को सक्सिस की तरफ लेके चलें, जल्दी से जल्दी सक्सिस को पाएं, और लाइफ को एक अच्छे जगा पे पहुंचाएं, अपने सारे सपनों को पूरा की बाते होंगे, अच्छी बाते होंगे, और कोई फाल्दू डिस्केशन नहीं, all the best बच्चो, all the best, thank you, thank you जी.